हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर G S की फुल प्रिपरेशन कराते हैं, जो किसी भी एग्जाम के लिए जिसमें भी G S पूछी जाती है काफ़ी हेल्पफुल होती है। तो दोस्तों हम लोग पॉलिटी का सेक्शन पढ़ रहे थे। पॉलिटी में हम लोग केंद्रीय मंत्रिपरिषद के थ्योरीज और एमसीक्यूज सॉल्व कर चुके थे। अब दोस्तों वन लाइनर क्वेश्चंस की बारी है। दोस्तों हम लोग प्रिपरेशन के दौरान सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि हम लोग एमसीक्यूज और वन लाइनर नहीं सॉल्व करते हैं, जो कि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है, और इसीलिए अधिक से लोग, अधिकतम लोग जो है पंचानवे प्रतिशत लोग सिलेक्शन से दूर हो जाते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एमसीक्यूज और वन लाइनर हमारे रिवीजन कराने में बहुत हेल्पफुल होते हैं और एग्जाम टाइम में कम समय में एग्जीक्यूट करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग अपने सेशन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संचालन में सहायता और मंत्रणा देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा? तो हम लोग पढ़ चुके हैं अनुच्छेद चौहत्तर एक में दोस्तों, ठीक। दूसरा है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, अनुच्छेद पचहत्तर तीन में है, ठीक। क्या कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य ना होने पर भी मंत्री बन सकता है? बन सकता है, प्रधानमंत्री तक बन सकता है, बशर्ते छह माह हेतु केवल, और छह माह के भीतर उसको जो है संसद की सदस्यता ग्रहण करनी पड़ेगी, चाहे निर्वाचित हो चाहे मनोनीत हो, ठीक। चौथा है, भारत में कार्यपालिका की वास्तविक शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो वास्तविक शक्तियां प्रधानमंत्री में निहित होती हैं। पांचवा है, भारत सरकार का सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन होता है? सर्वोच्च शासकीय अधिकारी दोस्तों भारत का मंत्रिमंडलीय सचिव होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करते हैं, किस अनुच्छेद में है? पचहत्तर दो में है, हम लोग पढ़ चुके हैं। किस सदन का सदस्य, किस सदन के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित कर देने पर मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है? तो लोकसभा के, ठीक है, अगर लोकसभा जो है बहुमत से विश्वास, अविश्वास प्रस्ताव पास कर देती है तो मंत्रिपरिषद त्यागपत्र दे देती है, और मिनिमम पचास सदस्य इसमें अ-, अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए समर्थित होने चाहिए, ठीक। भारत, आठवां है, भारतीय संविधान का कौन सा प्रावधान प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की नियुक्ति का प्रावधान करता है? तो अनुच्छेद पचहत्तर एक में इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, निर्वाचित नहीं, नियुक्ति करता है, और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। किसकी सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर, स्वविवेक से नहीं करता है, ठीक। नाइन्थ क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के तहत मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या प्रधानमंत्री सहित लोकसभा के सदस्यों की संख्या का कुल पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो इक्यानवे संविधान संशोधन दो हज़ार तीन बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं हम लोग। दसवां है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कार्यपालिका किसके अधीन रहकर कार्य करती है? तो कार्यपालिका संसद के अधीन रहकर कार्य करती है, मतलब विधायिका के अधीन रहकर कार्य करती है, ठीक है। ग्यारहवां है, प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है, तीस वर्ष का भी हो सकता है राज्यसभा, लेकिन न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे, ठीक है, ऐसे प्रधानमंत्री थे जो कांग्रेस से नहीं थे, ठीक है, ये पहले।
तेरहवां है, किस प्रधानमंत्री की मृत्यु देश से बाहर हुई थी? तो हमको पता है लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु देश से बाहर हुई थी। कब हुई थी? 11 जनवरी उन्नीस को ताशकंद में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भारत के प्रधानमंत्री तथा मंत्रिपरिषद के सदस्यों को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? हम लोग पढ़ चुके हैं, मंत्रिपरिषद को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाता है, अनुसूची तीन के अनुसार, ठीक। पंद्रहवां है, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को जानकारी देना प्रधानमंत्री का कर्तव्य होगा? अनुच्छेद अठहत्तर अठहत्तर में दिया गया है और अठहत्तर ए में प्रशासन और विधान संबंधी जानकारी प्रधानमंत्री देगा, अठहत्तर बी में प्रशासन और विधान संबंधी जो जानकारी राष्ट्रपति मांगेगा देगा, और अनुच्छेद अठहत्तर सी में कोई मंत्री का विनिश्चय यदि मंत्रिपरिषद ने नहीं लिया है तो राष्ट्रपति की अपेक्षा पर प्रधानमंत्री उसको मंत्रिपरिषद के समक्ष प्रस्तुत करवाएगा दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है। सिक्सटीन क्षेत्रीय परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? क्षेत्रीय परिषद होते हैं तो उसका केंद्रीय गृह मंत्री करता है, ठीक है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, भारत के किन प्रधानमंत्रियों की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई, लाल बहादुर शास्त्री की भी मृत्यु हुई थी और इंदिरा गांधी की भी मृत्यु हुई थी। राजीव गांधी की मृत्यु हालांकि हुई थी लेकिन कार्यकाल के दौरान नहीं हुई थी, चुनाव अभियान के दौरान हुई थी, कार्यकाल में नहीं थे वो, ठीक है, ध्यान देना है। राजीव गांधी ऑप्शन में जरूर मिलेगा अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अठारहवां है, दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में कौन चुने गए थे? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, गुलजारी लाल नंदा चुने गए थे। पहली बार कब चुने गए थे? जब जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई थी, और दूसरी बार कब चुने गए थे? जब लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हुई थी, ठीक है। उन्नीसवां है, भारत के कौन ऐसे, कौन से ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपना कार्यकाल के दौरान संसद का सामना नहीं किया? चौधरी चरण सिंह छह महीने तक संसद में गए ही नहीं थे, ठीक है। बीसवां क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो मोरारजी देसाई थे प्रथम व्यक्ति, ध्यान देना है, ठीक है, प्रधानमंत्री पद से त्यागपत्र देने वाले, ठीक। सबसे कम तथा सबसे अधिक उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति, सबसे कम उम्र में राजीव गांधी और सबसे अधिक उम्र में यही मोरारजी देसाई थे, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन है, कौन से ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्होंने लोकसभा में विश्वास प्रस्ताव पर मतदान के पहले ही अपना त्यागपत्र दे दिया था? बहुत इंपॉर्टेंट है, विश्वास प्रस्ताव पर मतदान के पहले ही अपना त्यागपत्र दे दिया था, तो चौधरी चरण सिंह और अटल बिहारी वाजपेयी थे दोस्तों, ठीक है। तेईसवां है, कौन से ऐसे प्रधानमंत्री थे जो लोकसभा में विश्वास मत प्राप्त ना कर पाने के कारण त्यागपत्र दे दिया था? तो वीपी सिंह और एच डी देवगौड़ा थे। एच डी देवगौड़ा मतलब हरदनहल्ली देवदागौड़ा देवगौड़ा, और वीपी सिंह का मतलब विश्वनाथ प्रताप सिंह, ठीक। वीपी सिंह के ही समय में वो आरक्षण वाली बात आई थी, मंडल कमीशन की आयोग रिपोर्ट को लागू किया गया था, ठीक है। चौबीसवां है, देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। पच्चीसवां है, केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल होने वाली प्रथम महिला मंत्री तथा किसी एक विभाग का कार्यभार संभालने वाली सबसे लंबी अवधि तक केंद्रीय मंत्री कौन थी? राजकुमारी अमृत कौर थी दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है, ठीक है, राजकुमारी अमृत कौर।
केंद्रीय मंत्रिमंडल से त्याग पत्र देने वाले प्रथम मंत्री कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, ये भी इंपॉर्टेंट है। अविश्वास प्रस्ताव पारित होने के कारण सबसे पहले किस प्रधानमंत्री ने त्याग पत्र दिया था? तो विश्वनाथ प्रताप सिंह ने दिया था, ठीक है। दक्षिण भारत से प्रधानमंत्री नियुक्त किए जाने पहले नेता कौन थे? पीवी नरसिम्हा राव। 1991 में इन्हीं के समय में एलपीजी आया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, ठीक, ये हो गया। ट्वेंटी नाइन्थ है, सर्वप्रथम अविश्वास प्रस्ताव किस प्रधानमंत्री के विरुद्ध लाया गया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध, जब चीन उन्नीस सौ बासठ में चीन से युद्ध होता है उसके बाद से, ठीक है। तीसवां है, उसके बाद जब युद्ध में हार जाता भारत का, एक कार्यकाल में सबसे कम समय तक प्रधानमंत्री का पद धारण करने वाले कौन व्यक्ति थे? तो अटल बिहारी वाजपेयी थे, मात्र तेरह दिन, ठीक। थर्टी फर्स्ट है, 1947 से 1977 तक प्रधानमंत्री सचिवालय के रूप में स्थापित कार्यालय, जो प्रधानमंत्री सचिवालय था उसको 1977 में उसका नया नाम रख दिया गया था। क्या रख दिया गया था? प्रधानमंत्री कार्यालय रख दिया गया था। और ये किसने किया था? मोरारजी देसाई ने किया था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। बत्तीसवां है, उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण अभी ऊपर बता चुके हैं। एलपीजी की नई आर्थिक नीति किस प्रधानमंत्री के द्वारा घोषित की गई थी? तो पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा, ठीक है। तैंतीसवां क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किस रिपोर्ट पर आधारित था? तो गोपाल स्वामी अयंगर रिपोर्ट पर आधारित था। बहुत इंपॉर्टेंट है, संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन का रिपोर्ट जो था वो गोपाल स्वामी अयंगर रिपोर्ट पर आधारित था दोस्तों, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज ध्यान देना है। चौंतीसवां है, स्वतंत्र भारत में सर्वप्रथम संसदीय सचिव का पद कब सृजित किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में सचिव, ए, संसदीय सचिव का पद सृजित किया गया था, इंपॉर्टेंट है, ठीक। पैंतीसवां है, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी की समाधि स्थल का क्या क्या नाम है? तो जवाहरलाल नेहरू का दोस्तों शांतिवन है, जवाहरलाल नेहरू शांतिवन है। लाल बहादुर शास्त्री तो विजय हुए थे, है कि नहीं, पाकिस्तान से विजयी हुआ था तो विजय घाट बना दिया गया। और इंदिरा गांधी जानते हैं सशक्त महिला थी तो शक्ति स्थल हो गया। और राजीव गांधी वीर पुरुष थे, राजीव वा से वीर आ गया, है कि नहीं, तो वीर भूमि इनका हो गया, है कि नहीं। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोगों ने 35 क्वेश्चंस वन लाइनर और 30 क्वेश्चन एमसीक्यूज पहले भी सॉल्व कर चुके हैं और थ्योरी में भी काफी बार मल्टीपल टाइम्स रिवीजन भी कर चुके हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस तरीके से आपको ये केंद्रीय मंत्रिपरिषद का टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक। तो दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में महान्यायवादी के साथ। जय हिंद, जय भारत।